Hello everyone and welcome to learn everything. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ।
तो आज के इस वीडियो में हम हनीकॉम्ब बुक की पोएम 8 meadow Surprises को पढ़ेंगे। इस पोएम को लिखा है lois brandt phillips ने। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मीडो का मतलब होता है हरे भरे घास के मैदान, या आप कह सकते हैं चारागाह, और सरप्राइजेस का मतलब होता है आश्चर्यचकित। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस पोएम को पढ़ते हैं। Walk across a green field, a park और even under a clump of trees and you will notice many wonderful things. जब कभी भी आप हरे भरे घास के मैदान से गुजरते हो या पार्क या यहाँ तक कि पेड़ों के झुंडों के नीचे से गुजरते हो तो आप बहुत सी चीज़ों को देखते हो जो काफ़ी आश्चर्यजनक होती हैं, यानी कि आप उन चीज़ों को देखकर हैरान हो जाते हो। What are some of the surprises a meadow has for someone with a keen eye and a sharp ear. लेकिन उनमें से कुछ सरप्राइजेस क्या है जो मीडो के पास होते हैं किसी के लिए भी, तो वो किसके लिए होते हैं? जो उसे देखने वाला होता है या सुनने वाला होता है। तो चलिए अब आगे हम इस पोएम को पढ़ते हैं और ये जानते हैं कि मीडो के पास क्या-क्या सरप्राइजेस हैं। मीडोज हैव सरप्राइजेस. तो मैंने आपको बताया था कि मीडोज का मतलब होता है हरे भरे घास के मैदान और सरप्राइजेस का मतलब होता है आश्चर्यजनक या हैरान करने वाला। तो यहाँ पे पोइट कहते हैं घास के मैदान के पास बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको हैरान कर देंगी। You can find them if you look. Find का मतलब होता है ढूंढना। आप उन्हें ढूंढ सकते हो अगर आप उन्हें देखना चाहो तो। Walk softly through the velvet grass. Softly का मतलब होता है धीरे से और वेलवेट का मतलब होता है मखमली। तो यहाँ पे पोइट कहते हैं अगर आप बहुत ही धीरे से मखमली घास में चले तो, and listen by the brook. Brook का मतलब होता है पानी की धारा, तो आप एक पानी की धारा को सुन सकते हैं। You may see a butterfly. Butterfly का मतलब होता है तितली। तो यहाँ पे पोइट कहते हैं जब आप घास के मैदान में जाओगे तो आप एक तितली को भी देख सकते हो। रेस्ट अपॉन अ बटरकप। तो बटरकप क्या होता है? बटरकप एक जंगली पौधा होता है जिसमें प्याले के आकार के पीले फूल लगते हैं। तो आप देख सकते हो कि जो तितली होती है वो पीले से फूल के ऊपर बैठी होती है। And unfold its drinking straws. Unfold का मतलब होता है खोलना और स्ट्रॉस का मतलब होता है पतली सी पाइप। तो वो जो तितली होती है वो अपनी जीभ की मदद से, उसकी जो जीभ होती है वो बिल्कुल पतली सी पाइप की तरह होती है जिसकी मदद से वो फूल को खोलती है to sip the nectar up और फूल के रस को चूसती है। You may scare a rabbit. Scare का मतलब होता है डराना। आप एक खरगोश को डरा सकते हो।
Who is sitting very still. Still का मतलब होता है शांत, जो कि बहुत ही शांत बैठा होगा। यानी कि जब आप मीडोज में यानी कि हरे भरे घास के मैदान में जाओगे तो आप एक खरगोश को भी डरा सकते हो जो बिल्कुल शांत बैठा होगा। Though at first you may not see him, हालांकि आपने पहली बार में उसे नहीं देखा होगा। When he hops you will, hops का मतलब होता है कूदना, लेकिन जैसे ही वो कूदेगा तो आप उसे देख लोगे। A dandelion whose fuzzy hat, तो डैंडिलियन क्या होता है? डैंडिलियन एक जंगली पौधा होता है जिसमें पीले फूल होते हैं। फजी का मतलब होता है बिखरे हुए। तो यहाँ पे पोइट कहते हैं जब आप घास के मैदान में जाओगे तो आप डैंडिलियन को भी देख सकते हो जिसका सर यानी कि उसकी जो पत्तियां होती हैं वो बिखरी हुई होती हैं। वॉज गोल्डन डेज एगो, जो कि पहले सुनहरे रंग का होता है, has turn to airy parachutes. Airy का मतलब होता है हवादार, जो कि अब एक हवाई पैराशूट में बदल चुका है। That flutter when you blow, flutter का मतलब होता है फड़फड़ाना या लहराना, और ब्लो का मतलब होता है फूकना, और उसकी पत्तियां लहराती हैं जब आप उसे फूक मारते हो। Explore the meadow houses, explore का मतलब होता है खोजना। आप उन घरों को खोजिए जो घास के मैदानों में बने हुए हैं। The burrows in the ground, burrows का मतलब होता है बिल या सुरंग। जमीन में बने हुए सुरंगों को भी आप देख सकते हो, यानी कि जब आप घास के मैदान में जाओगे तो वहां पर बने हुए सुरंगों को भी आप देख सकते हो। A nest beneath tall grasses, beneath का मतलब होता है नीचे। तो जब आप घास के मैदान में जाओगे तो लंबी घास के नीचे बनाए हुए घोंसलों को भी आप देख सकते हो। The ants amazing mound, amazing का मतलब होता है हैरान करने वाला या आश्चर्यजनक, और मूंड का मतलब होता है टीला, और वहाँ पर आप चींटियों के द्वारा हैरान करने वाले टीलों में बनाए हुए बिल को भी देख सकते हो। ओह मीडोज हैव सरप्राइजेस, तो यहाँ पे पोइट फिर से कहना चाहते हैं कि जो घास के मैदान होते हैं उसमें बहुत ही हैरान करने वाली चीज़ें होती हैं। And many things to tell, और भी बहुत कुछ है कहने के लिए। तो यहाँ पे पोइट कहना चाहते हैं जो कुछ भी उन्होंने बताया है इस पोएम के अंदर वही सब कुछ नहीं है, बल्कि घास के मैदान के अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो सभी को हैरान कर देती हैं। You may discover these yourself, आप खुद ही ये सब खोज पाएंगे। If you look and listen well, यदि आप उन्हें ध्यान से देखेंगे और सुनेंगे। तो इसी के साथ हमारी ये पोएम समाप्त होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.